जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम अंकित सिन्हा है और Facets of UPSC में आपका स्वागत है। तो जैसा कि आपको पता है, ट्वेल्थ क्लास में जो हिस्ट्री की बुक आती है एनसीईआरटी के अंदर, थीम्स सीरीज के नाम से। अब इसमें से तीन बुक्स हैं, ठीक है, तीन बुक्स हैं। और अभी सिविल सर्विसेज में बदलते ट्रेंड के हिसाब से ये तीनों बुक्स समझना इंपॉर्टेंट हो गया है। काफ़ी सारे सवाल देखने को मिले सिविल सर्विसेज में डायरेक्टली इस बुक से। और जैसा कि आपको पता है, सीडीएस और एनडीए में बिना इस बुक के हिस्ट्री की प्रिपरेशन अधूरी है। ऑलमोस्ट आप कह सकते हैं कि 90 टू 95% जो हिस्ट्री के क्वेश्चंस होते हैं वो डायरेक्टली इन्हीं बुक से होते हैं। बट सही तरीके से पढ़ना ज़रूरी है। अब सही तरीके से का क्या मतलब है, केवल आप बुक को लाइन बाय लाइन रीड कर रहे हैं और फिर सोच रहे हैं, एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हाँ मैं दो तीन बार इस तरीके से बुक को पढ़ लूँ और क्वेश्चन का आंसर ठीक करूँ, तो थोड़ी मुश्किल आने वाली है। क्योंकि जब आप एक टॉपिक को पढ़ेंगे और उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को इकट्ठे कवर करेंगे और इसके साथ में आप समझ जाएंगे एक तरीके से ट्रेंड, जैसे मान लीजिए ट्रेवलर्स है तो ट्रेवलर्स के कोट्स के ऊपर, ट्रेवलर्स किस कंट्री से आते हैं, इन चीज़ों के ऊपर, इस तरीके से हर एक टॉपिक का जब आप प्रिपेयर करेंगे तब डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा फायदा देखने को मिलेगा। तो I think ये लास्ट लेक्चर होने वाला हमारा और ये बुक हमारी कंप्लीट हो जाएगी। लास्ट लास्ट है बट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो बहुत ही ध्यान से आप चीज़ों को समझिए। और थोड़ा टॉपिक हम पढ़ेंगे, उसके बाद मुगल डायनेस्टी के ऊपर काफ़ी सारे क्वेश्चंस हैं प्रीवियस ईयर के, जो थोड़े अच्छे वाले सवाल है वो मैंने लिया है। रिपीटेड वाला सवाल नहीं कि तुजुके बाबरी और ये सब जो सवाल आते हैं, उन ट्रेडिशनल सवालों से हट करके कुछ लेटेस्ट काफ़ी अच्छे सवाल पूछे गए हैं जम्मू कश्मीर पीएससी में और बाकी जो लेटेस्ट एग्जाम्स है सीडीएस वगैरह में, उन सब क्वेश्चंस को हम कवर करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं फिर। सो, यहाँ तक हमने डिस्कस कर लिया था, राइट। ये देखिए ये वाला टॉपिक। अब देखिए यहाँ पे कुछ रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहले देखिए नस्तालिक समझिए, डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है सिविल सर्विसेज में, नस्तालिक क्या था? तो बताइए नस्तालिक क्या था? नस्तालिक एक कैलीग्राफी थी। कैलीग्राफी क्या होता है? तो ये इमेज देखिए, इस इमेज को देखिए, इसमें काफ़ी अच्छे तरीके से लिखा गया है, ठीक है, मतलब हैंडराइटिंग की मैं ओवरऑल बात कर रहा हूँ, बहुत ही बेहतरीन ढंग से लिखा गया। और ये देखिए नस्तालिक का ही फोलियो है और ये जो वर्क है ये मोहम्मद हुसैन ऑफ कश्मीर का है, 1575 से 1605 के बीच, यानी ये अकबर का टाइम पीरियड है, ठीक है, अकबर का टाइम पीरियड है। और अकबर का जो फेवरेट आप कह लें कि जो कैलीग्राफी थी वो कौन सी थी? नस्तालिक ही थी। तो इस वजह से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया नस्तालिक के ऊपर। अब देखिए जब भी बॉक्सेस हैं या फिगर का डिस्क्रिप्शन है तो थोड़ा आप इसे पढ़ लें, इसे इग्नोर ना करें। काफ़ी सारे सवाल पूछा गया, मैं अपने एक्सपीरियंस के बेस पे बता रहा हूँ, यहाँ से क्वेश्चन बनते हैं। डायरेक्ट एक टर्म है यहाँ पे दिख रहा है जरी कलम, और ये क्वेश्चन भी पूछा गया इनफैक्ट कि जरी कलम क्या है। तो जरी कलम का मतलब गोल्डन पेन, ठीक है, गोल्डन पेन का मतलब गोल्डन पेन एक खिताब दिया गया अकबर के द्वारा मोहम्मद हुसैन ऑफ कश्मीर को, because ये काफ़ी बेस्ट कैलीग्राफर थे, तो इस तरीके से इनके पेन यानी इनके कला की तारीफ की गई है।
नाउ हम बात करते हैं ब्रीफली अकबरनामा और बादशाहनामा की। तो ये दो इंपॉर्टेंट मुगल क्रॉनिकल्स हैं। क्रॉनिकल्स का मतलब क्या होता है? एक ऐसी किताब जो कि राजा के जीवन का वृतांत होती है। तो अकबरनामा की अगर हम बात करें तो जैसा कि हमने बहुत बार इसे डिस्कस भी किया है, इवन इसके लास्ट के चैप्टर में ही हमने देखा था काफ़ी डिटेल में। तो अकबरनामा जो है ये अबुल फजल के द्वारा लिखी गई है। अबुल फजल जो है ये कोर्ट पोएट होते हैं अकबर के। अकबर के नवरत्नों में से एक अबुल फजल होते हैं, जिनके भाई का नाम फैजी है और फैजी भी इनके कोर्ट में होते हैं। इनफैक्ट अबुल फजल के बड़े भाई का नाम ही फैजी है और फैजी के द्वारा काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक्स को ट्रांसलेट भी किया गया है, जिसमें लीलावती शामिल है। देखिए ये जो मैं एक्स्ट्रा इन्फो बताता हूँ ये प्रीवियस ईयर ही होता है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन भी सीडीएस में पूछा गया और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स होते हैं ये सारे। ना इसके बाद बात करते हैं तो जैसा कि अबुल फजल के बारे में बताया गया है कि इन्हें काफ़ी सारी भाषाओं का ज्ञान था, Arabic, Persian, Greek, in fact Sufism में भी इनका काफ़ी इंटरेस्ट था। इसके अलावा ये जो व्यूज़ होते हैं, जो कंजर्वेटिव उलेमा होते थे, उनके कंजर्वेटिव व्यूज़ को एक तरीके से आप कह लें डिबेट के थ्रू कटाक्ष करने का काम भी इनके द्वारा किया गया। अकबरनामा में काफ़ी ज़्यादा वक्त दिया गया अबुल फजल के द्वारा, लगभग तेरह सालों में कंप्लीट किया गया। इस वजह से सबसे इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट माना गया है मुगल हिस्ट्री को पढ़ने का, समझने का। अकबरनामा तीन किताबों में बटी हुई है, ठीक है, और जिसमें से जो पहली दूसरी है ये डील करती है एंसिस्टर्स के साथ, और जो थर्ड बुक है ये कहलाती है आईने अकबरी। तो यहाँ बताया भी गया जो फर्स्ट वॉल्यूम है इसमें मैनकाइंड की भी हिस्ट्री है, even from Adam to one celestial cycle of Akbar's life. तो बिल्कुल मैनकाइंड की शुरुआत से लेकर अकबर के जो थर्टी ईयर्स तक के राइन है उसे शामिल किया गया है। और जो सेकेंड वॉल्यूम है ये फोर्टी सिक्स रीजनल ईयर, यानी अकबर के गद्दी पर बैठने से लेकर छियालीस सालों तक के, जो कि सोलह सौ एक है, अकबर कब कब तक रूल करते हैं, तो अकबर की डेथ होती है सिक्सटीन जीरो फाइव में। तो बिल्कुल आप कह लें लास्ट तक का जो टाइम पीरियड है वो सेकेंड वॉल्यूम में कवर किया गया है। और लास्ट में, हाँ, उसके बाद क्या होता है, सिक्सटीन जीरो टू में ही अबुल फजल की, अबुल फजल का आप कह लें एक कॉन्स्पिरेसी की जाती है अबुल फजल को और मर्डर कर दिया जाता है किनके द्वारा, बीर सिंह बुंदेला के द्वारा। लेकिन यहाँ पे एक और बात ऐड कर दूँ, ये होती है जहांगीर के ऑर्डर्स पर। इसके बाद सेकेंड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्रॉनिकल की बात करते हैं, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, नाम है बादशाहनामा। डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। बादशाहनामा किनके द्वारा लिखा गया, अब्दुल हमीद लाहौरी के द्वारा, जो कि अबुल फजल के ही एक शिष्य होते हैं। नाम याद रखिएगा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये जो बादशाहनामा है ये किस एम्पायर के साथ डील करती है, शाहजहां के साथ। शाहजहां के साथ किनके द्वारा लिखा गया, अबू अब्दुल हमीद लाहौरी के द्वारा। और ये जो बादशाहनामा है ये ऑफिशियल हिस्ट्री बताती है, थ्री वॉल्यूम्स में है ये। और जो अब्दुल हमीद लाहौरी हैं ये फर्स्ट और सेकंड दफ्तर्स को लिखते हैं। अब दफ्तर का क्या मतलब है, तो देखिए दफ्तर का यहाँ पे मतलब वॉल्यूम, तीन वॉल्यूम में किताब लिखी गई है। पहली और दूसरी जो वॉल्यूम है ये डील करती है एम्पेरर के फर्स्ट टू डिकेड्स के साथ, यानी शाहजहां के बीस सालों के रूल के साथ। और जो थर्ड वॉल्यूम है, थर्ड वॉल्यूम है वो आगे के टाइम पीरियड से डील करती है। और ये जो थ्री वॉल्यूम से ये रिवाइज किन के द्वारा की गई, सादुल्लाह खान के द्वारा, जो कि शाहजहां के वजीर होते हैं। तो जब आप इसे नोट डाउन करें, तो आप क्या क्या लिखेंगे? बादशाह नामा। किनके पीरियड में? शाहजहां के टाइम पीरियड में। तो दो ऑथर का नाम आपको लिखना है। पहले तो है हमारे अब्दुल लाहौरी और सेकंड में कौन है? सेकंड में है सादुल्लाह खान। तो कॉलोनियल पीरियड में ये चीज़ें बहुत ज़्यादा काम आई। इवन जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने सोचा कि अगर हम इन जो हिस्ट्री की बुक्स हैं या जो भी रूलर्स के संबंधित लिखी गई हैं, अगर इन चीज़ों को हम समझेंगे, पढ़ेंगे, ट्रांसलेट करेंगे इंग्लिश में तो और ज़्यादा लोगों को पता चलेगा, जिससे हम बेटर वे में एडमिनिस्ट्रेशन कर पाएंगे इंडिया का। तो इस तरीके से ये सोचते थे। इवन इसमें जो प्रयास रहा, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की जो स्थापना की गई, कब? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, सत्रह सौ चौरासी बहुत बार पूछा गया। 1784 में स्थापना की जाती है और कि कौन होते हैं इसके पीछे? तो विलियम जोन्स, विलियम जोन्स के द्वारा की जाती है। और ये क्यों स्थापित की जाती है? तो मेन रीज़न ही यहाँ पे है कि जो इंडियन मैन्यूस्क्रिप्ट्स हैं इनका ट्रांसलेशन किया जाए। क्यों ट्रांसलेशन किया जाए? ताकि बाकी जो हम, बाकी जो इंग्लिश के आप कह लें कि रूलर्स हैं जो आगे चल के संबंध रखना चाहते हैं इंग्लिश के, इंग्लिश के रूप में इन चीज़ों को पढ़ना और समझना चाहते हैं, ताकि एडमिनिस्ट्रेशन में हेल्प मिले, उन लोगों के लिए ट्रांसलेशन किया गया। नाउ बात करते हैं very important, the ideal kingdom और डिवाइन लाइट। देखिए यहाँ से काफ़ी सारे सवाल आए, अटेंशन बना करके इस टॉपिक को समझिए, बिकॉज अभी हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन करेंगे और जब आप उन क्वेश्चंस को ठीक करेंगे तो डेफिनेटली सेंस ऑफ कॉन्फिडेंस भी डेवलप होता है। अब ये डिवाइन लाइट का क्या मतलब है? तो जो कोर्ट क्रोनिकलर्स हैं, यानी जो दरबार में बुक्स को लिखते हैं जो कि किंग से संबंधित होता है, ये अपने जो सोर्सेज हैं ये दिखाना चाहते हैं कि जो मुगल किंग्स के जो पावर है ये डायरेक्टली गॉड से आता है, ठीक है, डायरेक्टली गॉड से आता है। और वन ऑफ द लीजियंस जिन्होंने नरेट किया कि जो मुगल क्वीन थी एलेंक्वा, Elenqua, who was impregnated by a ray of sunshine while resting in her tent, the offspring she bore carried this divine light and passed it on from generation to generation. तो इस तरीके से डिवाइन लाइट जो है ये जनरेशन टू जनरेशन पास हुई। अबुल फजल के द्वारा, यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात आपको समझना है कि अबुल फजल के द्वारा मुगल, मुगल किंगशिप को सबसे हाई रखा गया हायरार्की ऑफ ऑब्जेक्ट्स में, जो, जो भी इमेनेट होते हैं गॉड से, और इसके लिए एक स्पेसिफिक टर्म यूज किया जाता है फर्रे इजदी। फर्रे इजदी का मतलब है लाइट इमेनेटिंग फ्रॉम गॉड, यानी खुदा से आने वाली रोशनी, इसका एक लिटरल मीनिंग है, ठीक है। और ये जो टर्म है ये इंस्पायर हुआ है कहाँ से? शिहाबुद्दीन सुहरावर्दी के द्वारा। अब ये सुहरावर्दी ऑर्डर के फाउंडर थे। अब सूफी मूवमेंट जब हम पढ़ते हैं तो इंपॉर्टेंट एक कंसेप्ट आता है डेफिनेटली। तो ये बात ध्यान रखिए कि कहाँ से ये कंसेप्ट आया फर्रे इज़दी वाला, तो ये आया है शिहाबुद्दीन सुहरावर्दी से इंस्पायर्ड होके, क्योंकि दोनों ही सवाल पूछा जाता है कि अकबर को फर्रे इज़दी के रूप में किनके द्वारा कहा गया, तो ये अबुल फजल के द्वारा, बट ये इंस्पिरेशन कहाँ से ली गई, तो सुहरावर्दी ऑर्डर के द्वारा। अब आगे देखते हैं, तो इस आइडिया के अकॉर्डिंग क्या है कि डिवाइन लाइट की एक हायरार्की होती है जिसमें से टॉप पे कौन है, किंग।
इस पेंटिंग को देखिए, इस पेंटिंग में अकबर दिखाए गए हैं और ये जो पेंटिंग है, माई मिस्टेक, ये जो, हाँ बिल्कुल सही मैंने कहा, अकबर दिखाए गए, ठीक है, और इसके साथ जो है ये, ये जहांगीर है। तो देखिए क्या बताया जा रहा है, ये पेंटिंग इंपॉर्टेंट नहीं है, बट पेंटिंग के जिन्होंने पेंट करा है वो पेंटर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इस पेंटर का नाम है Abul Hasan, very very important. Abul Hasan किनके दरबार में थे? अकबर के दरबार में। ये क्वेश्चन देखिए सीडीएस में पूछा गया है, the idea of Farr Izadi on which the Mughal kingship was based was first developed by which of the following Sufi saints. क्या कहा जा रहा है, जो फर्रे इजदी का आइडिया है जो कि मुगल किंगशिप जिस पे आधारित थी, ये किस सूफी सेंट के द्वारा डेवलप किया गया? ऑप्शन है Shihabuddin Suhrawardi, Nizamuddin Auliya, Ibn al Arabi, Bayazid Bistami. Definitely अभी तो हमने ये डिस्कस करा, बट आप सोचिए अभी से पंद्रह मिनट पहले अगर मैं ये क्वेश्चन पूछता, अगर आपने प्रीवियस ईयर ना किया हो तो कितना ज़्यादा डिफिकल्ट होता ये। तो डिफिकल्ट सवाल कहीं बाहर से फ्रेम होकर के नहीं आते, हमारे ट्रेडिशनल बुक से ही फ्रेम होते हैं, तो ज़रूरत है उन्हें ध्यान से समझने की। और जैसा कि ठीक है, ये सोहरावर्दी इस पर हमने डिस्कशन भी करा है, बट इसे इस तरीके से भी पूछा जा सकता है कि किनके द्वारा इस कंसेप्ट को रिवाइव किया गया, तो अबुल फजल के द्वारा। सिविल सर्विसेज 1996 का क्वेश्चन काफ़ी पुराना है बट रेलेवेंट है। नस्ताली क्या था? एक पर्शियन स्क्रिप्ट थी, एक राग कंपोज किया गया था तानसेन के द्वारा, जो सेस लगाया जाता था मुगल एम्पायर के द्वारा, यह एक मैनुअल कोड ऑफ कंडक्ट होता था। आंसर क्या है? Persian script used in medieval India. Mughal painting वाला कुछ टॉपिक रिवाइज कर लेते हैं, अलग से वीडियो मैंने बनाई है मुगल पेंटिंग के ऊपर, चैनल पे आपको मिल जाएगी, Telegram Channel पे भी है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं लिंक डाल दूंगा, because इसे आपको रिवाइज करना ही चाहिए, काफ़ी सारे सवाल देखने को मिलते हैं। दो स्टेटमेंट है, करेक्ट आप बताइए। दसवंत और बसवंत जो ये, ये दो पेंटर थे अकबर के दरबार में। दूसरा ये कहा जा रहा है शाहजहां के टाइम पे मुगल पेंटिंग अपने शिखर पे पहुंच जाती है, तो शाहजहां के टाइम पे नहीं, जहांगीर के टाइम पे ना। और पहला तो बिल्कुल सही है, दसवंत और बसवंत जो है ये अकबर के दरबार के दो फेमस पेंटर थे। अब ये सवाल आप देखिए, ये 2023 में पूछा गया, अगेन जम्मू कश्मीर पीएससी में ही। तो और क्या कहा गया है, पहला ही स्टेटमेंट पढ़िए, दसवंत और बसवंत जो है ये दो पेंटर्स थे जहांगीर के दरबार में। दूसरा ये कहा जा रहा है मुगल पेंटिंग अपने क्लाइमेक्स पे पहुंचती है जहांगीर के टाइम पे। तीसरा, Aurangzeb lack of interest in painting led to dispersal of artist to different places. तो औरंगजेब के टाइम पे जैसा कि हमें पता है पेंटिंग्स वगैरह बिल्कुल भी इन्हें नहीं पसंद थी, इस वजह से जो पेंटर्स थे दरबार में वो डिस्पर्ज हो गए, अलग अलग जगहों पर चले गए, because उन्हें भी अपनी रोजी रोजगार से संबंधित कार्य करने थे। तो देखिए ये बात गलत है ना, अभी हमने डिस्कस किया ये अकबर के दरबार में थे, तो ऑप्शन सही है यहाँ पे because elimination अच्छे से वर्क कर रहा है। फर्स्ट गलत है तो तीन ऑप्शन चले गए, आंसर क्या हुआ ऑप्शन नंबर बी। बाकी के दोनों सही हैं, ठीक है, हमने अच्छे से डिस्कस भी करा है इन चीज़ों को। अब देखिए ये तो आसान आसान सवाल है पेंटिंग्स के ऊपर, काफ़ी डिफिकल्ट क्वेश्चन भी मुगल पेंटिंग के ऊपर पूछे गए हैं और उन सबको हमने सेपरेटली कवर किया है।
आगे बढ़ते हैं, यूनिफाइंग फोर्स की बात करते हैं। तो इसमें एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट आपको समझना है, सुलह कुल। सुलह कुल का मतलब क्या होता है? एब्सोल्यूट पीस। तो ये जो है ये अकबर के द्वारा डिवाइस किया गया था ये कंसेप्ट, एक कह लें नया, नए रिलीजन को या नए वे ऑफ लाइफ की बात की गई अकबर के द्वारा, जिसमें एब्सोल्यूट पीस की बात की जा रही है, यानी सभी धर्म के लोग मिलजुल के रहेंगे और जो हर एक धर्म का जो एक कॉर्नर स्टोन है, जो इंपॉर्टेंट बात होगी वो सुलह कुल होगी। ठीक है, और सुलह कुल के फॉलोअर्स अकबर के टाइम पे कम ही थे, ठीक है, जिसमें से एक इंपॉर्टेंट जो है ये बीरबल थे। कुछ फैक्चुअल बातें अगर आपको याद रखनी है, स्टेट पीएससी में थोड़े अच्छे तरीके के सवाल बनते हैं ईयर बेस्ड, ठीक है, और एसएससी बैंकिंग जैसे एग्जाम में, तो उनके लिए याद कर लीजिए अकबर ने कब टैक्स को अबोलिश किया, टैक्स पिलग्रिमेज को, यानी जो यात्रा धार्मिक यात्राएं होती हैं उन पर जो टैक्स लगता था उसे 1563 में, और जजिया को कब अबोलिश किया गया 1564 में। देखिए इस पेंटिंग को, इस पेंटिंग में जहांगीर को डिपिक्ट किया गया और ये पेंटिंग किसके द्वारा की गई है? अबुल हसन के द्वारा। तो अबुल हसन किनके दरबार के पेंटर थे? जहांगीर के। इस तरीके से आप याद रख लेंगे, because जब फिगर वगैरह देखते हैं तो थोड़ा लंबे समय से चीज़ें याद रहती हैं। अब बहुत कुछ इंपॉर्टेंट है नहीं तो बहुत ही ब्रीफ में हम डिस्कस करेंगे, बट जो बातें मैं आपको बताऊंगा वो आपको नोट करना है, वो इंपॉर्टेंट बातें ही बताऊंगा। कैपिटल सिटी की बात करें तो 1560 तक अकबर का जो किला है ये कहाँ पे होता है? आगरा में। और 1570 में न्यू कैपिटल बनाई जाती है अकबर के द्वारा, नाम होता है Fatehpur Sikri. Very very important. क्यों? क्योंकि एक इंपॉर्टेंट इससे ये भी एसोसिएटेड है कि जो फतेहपुर सिकरी है इनमें किनकी, ये शेख सलीम चिश्ती की भी दरगाह देखने को मिलती है। अब ये क्वेश्चन पूछा जाता है अकबर के द्वारा बुलंद दरवाज़ा क्यों बनाया गया, तो ये जब मुगल एम्पायर अपनी जीत दर्ज करती है गुजरात वाले रीजन में, तो उसी के आ, कह लें आप हैप्पीनेस सेलिब्रेट करने के लिए बुलंद दरवाज़ा बनाया जाता है। इसके बाद और भी कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं, बट ये इंपॉर्टेंट नहीं है। और भी कुछ यहाँ पे मैं देखता हूँ। हाँ, ये बात देखिए, 1648 में the court army and household move from Agra to newly completed imperial capital Shahjahanabad. तो नया कैपिटल फिर से अगेन 1648 में बदल करके हो जाता है शाहजहानाबाद। सैल्यूटेशंस के लिए अलग अलग टर्म यूज किए जाते थे और बलबन के टाइम पे जैसा कि हमें पता है सिजदा और पैबोस शुरू किया गया था, ठीक है, जिसमें सिजदा पैबोस के तहत क्या होता था, कंप्लीट प्रोस्ट्रेशन, यानी जो लेट करके सलाम किया जाता था, एक तरीके से गेस्चर आप कह लें। इसके बाद जो है शाहजहां के टाइम पे इन इन चीज़ों को रिप्लेस कर दिया गया था दो चीज़ों के साथ। तो ये सवाल यहाँ से बनेगा, ठीक है, क्योंकि ऑलरेडी बहुत बार सिजदा पैबोस पूछा गया है। तो दो टर्म है आपको याद रखना है, चहर तस्लीम और जमीन बोस। जमीन बोस का मतलब किसिंग द ग्राउंड और चहर तस्लीम, ठीक है, ये दो जो रिचुअल्स है किसके टाइम पे हैं ये पूछा जा सकता है। तो ये इंट्रोड्यूस किए गए थे शाहजहां के द्वारा। और सिजदा पैबोस किसके द्वारा? बलबन के द्वारा। अच्छा, कमेंट करके बताइएगा बलबन किस डायनेस्टी से अपना संबंध रखते थे। थोड़ा डिस्क्रिप्शन दिया गया। चहर तस्लीम क्या था, एक तरीके से सैल्यूटेशन का ही मोड था, जिसमें जो शुरू होता है placing the back of the right hand on the ground and raising it gently till the person stands erect when he puts the palm of his head upon the crown of his head. और इस तरीके से चहर यानी चार बार, चहर का मतलब चार होता है और तस्लीम का मतलब सबमिशन, यानी चार बार सबमिशन किंग के पास किया जाता है, चहर तस्लीम।
एक टर्म है यहाँ पे इंपॉर्टेंट, झरोखा दर्शन। झरोखा दर्शन शुरू किया गया था अकबर के द्वारा, जिसमें एक तरीके से बालकनी से किंग के द्वारा अपीयरेंस दी जाती थी। एक इंपॉर्टेंट बुक की बात यहाँ पे कर लेते हैं, हुमायूं नामा। ये लिखा गया था गुलबदन बेगम के द्वारा और गुलबदन बेगम बाबर की बेटी थी, यानी हुमायूं की बहन थी। तो हुमायूं की बहन के द्वारा हुमायूं नामा लिखा गया और डेफिनेटली हुमायूं नामा जो है स्टोरी ये डील करती है हुमायूं के साथ। एक इंपॉर्टेंट खास बात ये देखने को मिलती है कि बहुत ज़्यादा तारीफ़ें नहीं की गई है मुगल एम्पायर्स की। जैसे कि अगर आप देखें तो अकबरनामा और बाकी सारे जो क्रॉनिकल्स हैं, खास करके बादशाहनामा, इनमें बहुत ज़्यादा यूलेज यूलोजी देखने को मिलती है किंग्स की। बट यहाँ पे जो गुलबदन बेगम के द्वारा लिखा गया, इनमें ये बताती है किस तरीके से कॉन्फ्लिक्ट्स और टेंशन्स थे राजाओं के बीच, प्रिंसेस के बीच, खास करके सक्सेशन के टाइम पे। इवन शाहजहाँ के बाद तो बहुत ही ज़्यादा ये फायरियस बैटल एक तरीके से देखने को मिलता है। तो इस तरीके से कॉन्फ्लिक्ट्स और टेंशन्स को भी डिस्क्राइब किया गया गुलबदन बेगम के द्वारा। ये बॉक्स तो इंपॉर्टेंट नहीं है, बट एक बात यहाँ से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है, फादर एंटोनियो मोन्सेरेट। ये जो है ये अकबर के दरबार में होते हैं, मतलब अकबर के दरबार में ये बेसिकली आते हैं और जिस जिस तरीके से अकबर का जो इंटरेस्ट है ये एक हर एक धर्म में था, खास करके उनके विषय में जानकारी लेना और इन चीज़ों पर, तो इनके द्वारा ही एक तरीके से परमिशन दी गई, ठीक है। और फादर एंटोनियो मोन्सेरेट जो है, इन्हें लगता था कि जो रूलर्स हैं उन्हें भी कन्वर्ट किया जा सकेगा, बट ये पॉसिबल नहीं था। तो ये नाम बस ध्यान रखिएगा, फादर एंटोनियो मोन्सेरेट किसके दरबार से संबंधित है, अकबर से। अब यहाँ से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ हम डिस्कस करने वाले हैं, हालांकि ये हमने अलग से भी डिस्कस किया है, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप मनसबदारी वाली वीडियो देख लीजिए। इन दोनों वीडियो की, एक मुगल पेंटिंग वाली और दूसरी मनसबदारी वाली, इन दोनों वीडियो की मैं लिंक डाल दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, दोनों वीडियोज़ को जरूर रिवाइज करें। फिलहाल हम बात करते हैं मनसबदार की। तो देखिए मनसब्स कौन होते थे, मनसब्स कौन होते थे, ऑफिसर्स, दोनों तरह के ऑफिसर्स। क्वेश्चन पूछा जाता है क्या केवल मिलिट्री ऑफिसर थे? नहीं, दोनों मिलिट्री भी सिविल भी, याद रखिएगा इसे। आगे बात करते हैं तो मनसबदार, जिन्हें मनसब का टाइटल मिला हो। अब क्या फायदा था इस टाइटल का, तो इसे समझ लेते हैं। देखिए एक तरीके से पोजीशन दिखाता था। मनसबदार का मतलब है अगर आपकी जो मनसब, मनसब की जो वैल्यू है उसके अकॉर्डिंग ही आपकी डेजिग्नेशन डिसाइड होती थी। दो टर्म यहाँ पे समझना है, जाट और सावर। जाट का मतलब क्या होता है, जाट का मतलब होता है, आप एक तरीके से कह लें इंडिकेटर था ये पोजीशन का कि किस ओहदे पे है पर्सन, किस पोजीशन पे है। और जो सावर था ये क्या था, सावर का मतलब होता था कितने केवलरी मैन, यानी कितने हॉर्सेज जो है ये मेंटेन करके चलने हैं, कितने हॉर्समैन मेंटेन करके चलने हैं, वो सावर डिसाइड करता था। दोनों बातों में आपको कंप्लीट क्लैरिटी होनी चाहिए। बहुत ही टफ नेचर के सवाल यहाँ से बनाए जा सकते हैं और इस वीडियो में हमने कवर भी किया है कि इस तरीके से क्वेश्चन पूछे गए हैं। खास करके एक बार सीएपीएफ में जो क्वेश्चन पूछा गया था उसमें कहा गया था, एग्जैक्टली तो मुझे याद नहीं बट हाँ यही था कि हज़ार से ज़्यादा जब जाट की वैल्यू होती है तो उसे अमीर या उमारा प्लूरल में कहा जाता है। तो देखिए ये बात गलत थी क्योंकि जाट की वैल्यू कहाँ से आएगी, ये तो सावर वैल्यू की आ, एक सेकेंड, क्वेश्चन में सावर था, माई मिस्टेक, क्वेश्चन में सावर था, डेफिनेटली सावर गलत होगा। हज़ार प्लस जाट की जो वैल्यू होगी वही तो अमीर कहलाएंगे, क्योंकि हज़ार प्लस सावर का क्या मतलब है, हज़ार से ज़्यादा हॉर्समैन मेंटेन करके चलने, ये तो कोई बात नहीं है, ठीक है। तो इसे आप ध्यान रखिएगा कि जब बात की जाएगी जाट की तो ये डिसाइड करेगा रैंकिंग, जितनी ज़्यादा जाट की वैल्यू उतनी हाई रैंकिंग। जैसे अगर अकबर के टाइम में हम देखें तो जहांगीर को काफ़ी हाई, आई थिंक सात हज़ार प्लस जो है इन्हें जाट की वैल्यू दी गई थी, बिकॉज एक इंपॉर्टेंट पोजीशन में रखा जाता था जो भी रूलर्स के अपने सगे संबंधित होते थे उन्हें। चेहरा और दाग भी समझ लेते हैं, ये दो टर्म्स हैं, चेहरा, हुलिया, दाग, इस तरीके के जो टर्म्स हैं। तो दाग का मतलब क्या, ब्रांडिंग की जाती थी हॉर्सेस की, कि जो अच्छी क्वालिटी के हॉर्सेस हैं या वैसे भी इन जनरल ब्रांडिंग कर दी जाती थी ताकि एक पर्टिकुलर आप कह लें एक सिस्टम डिसिप्लिन डेवलप हो पाए कि हाँ ये जो हॉर्स है ये इस पर्टिकुलर हॉर्समैन का है और इस तरीके से मेंटेन करके चलना है। तो ये दाग था। ये थोड़ा ब्रीफ में डिस्कस कर लेते हैं द सफाविद्स ऑफ कांधार। तो कांधार एक इंपॉर्टेंट पोजीशन था और ये नॉर्थ वेस्ट में, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर्स के हिसाब से अगर हम देखें तो बहुत ही इंपॉर्टेंट लोकेशन था, स्ट्रेटजिक लोकेशन था। इसके बारे में दो सवाल पूछे जाते हैं कि कांधार जो ये परमानेंटली किस रूलर के टाइम पे हमेशा के ही, हमेशा से ही मुगलों के हाथों से चला गया, तो इसका आंसर है शाहजहां। ये सिविल सर्विसेज का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, तो इसलिए हम इसे ब्रीफ में डिस्कस कर रहे हैं बिकॉज रिपीटेटिव ट्रेंड देखने को मिलता है, डायरेक्ट नहीं तो इनडायरेक्ट सवाल यहाँ से पूछे जा सकते हैं। तो जो मुगल किंग्स थे और बाकी के जो नेबरिंग कंट्रीज़ के रूलर हैं जैसे ईरान और तुरान के, इनमें एक तरीके से आप कह लें डिस्प्यूट देखने को मिल रहा था इस प्रोविंस के कारण। तो किस रूलर के टाइम पे क्या था, हाँ ये काबुल और कांधार दो स्ट्रेटजी, दो स्ट्रेटजिक आउटपोस्ट थे। एक अगेन वेरी इंपॉर्टेंट पेंटिंग आप देख सकते हैं, अबुल हसन के द्वारा पेंट की गई है और इसमें दो रूलर्स हमें देखने को मिलते हैं। जहांगीर ड्रीम्स के नाम से ये पेंटिंग फेमस है, बहुत बार एग्जाम से पूछा गया, ध्यान रखिएगा। जहांगीर ड्रीम्स किनके द्वारा पेंट किया गया, अबुल हसन के द्वारा। इसमें दो रूलर्स हैं, पहले है जहांगीर, दूसरा ये जो है ये सफाविद शाह अब्बास हैं, यानी सफाविद रूलर हैं, नाम है शाह अब्बास। दोनों एम्ब्रेस कर रहे हैं, यानी दोनों में जो भी पहले से जो भी विवाद थे वो सारे सुलझ गए हैं। अच्छा एक बात और, the figure of the Shah is based upon portraits made by Bishan Das who accompanied the Mughal embassy to Iran. तो एक इंपॉर्टेंट पेंटर और है, नाम है बीसन दास, मुगल पेंटिंग से अपना संबंध रखते हैं। हाँ एक बात और बता दूं, ये जो दो रूलर्स हैं ये कभी मिले ही नहीं थे, तो इसलिए इसे ड्रीम कहा जाता है। तो बहुत बार कांधार मुगलों के हाथ में आया और बहुत बार चला भी गया हाथों से, जैसे रिकनकर किया गया अकबर के द्वारा 1595 में। इसके बाद जो सफाविद कोर्ट हैं ये डिप्लोमेटिक रिलेशन बना करके तो रखते हैं मुगल से, बट फिर भी वही बात है ना कि अपना दांव दिखाते हैं कि कांधार तो हमारा भी है। इसके बाद 1630 में जहांगीर एक डिप्लोमेटिक एनवॉय भेजते हैं शाह अब्बास के दरबार में कि का-, कांधार वगैरह फिर से इनके हाथों में आए, बट ये मिशन फेल हो जाता है। और 1622 में एक पर्शियन आर्मी कांधार पर कब्जा कर लेती है और एट द एंड आप कह लें कि शाहजहां के टाइम पे कांधार जो ये हमेशा से, हमेशा के लिए मुगलों के हाथों से चला जाता है। ना बात करते हैं Jesuits at the Mughal court. तो Europe received knowledge of India through the account of Jesuit missionaries. तो मिशनरीज, ट्रेवलर्स, मर्चेंट्स, डिप्लोमेट्स, इनके द्वारा ही यूरोपियंस को इंडिया के बारे में काफ़ी सारी जानकारी मिली। और ये जो जेसुइट के अकाउंट्स होते थे ये मुगल कोर्ट के अर्लीस्ट इंप्रेशन में शामिल थे। इसके बाद डायरेक्ट सी रूट, जैसा कि हमें पता है फिफ्टीन सेंचुरी में पोर्टुगीज मर्चेंट्स के द्वारा खोज लिया गया, जिसमें सबसे जो फेमस होते हैं, सबसे फर्स्ट जो होते हैं वास्को डिगामा 1498 में भारत आने वाले समुद्री मार्गों की खोज करते हैं। और इस, और ये जो पोर्टुगीज किंग होते हैं ये क्रिश्चियनिटी के प्रोपेगेशन में भी काफ़ी इंटरेस्टेड होते हैं। Even one of the failures जो है माना जाता है पोर्टुगीज का, वो ये कि काफ़ी ज़्यादा इनका जील था। बाकी अगर हम यूरोपियन पावर्स को देखें तो इनके मुकाबले, अ, पो-, क्रिश्चियनिटी को प्रोपेगेट करने का, ठीक है। तो म, जो मिशनरीज होते हैं, जो सोसाइटी ऑफ जीसस यानी जिन्हें हम जेसुइट्स कहते हैं, इनके द्वारा, तो ये जो क्रिश्चियन मिशंस थे इंडिया में सिक्सटीन सेंचुरी में, ये इनके ट्रेड और एम्पायर बिल्डिंग के प्रोसेस का ही पार्ट थे। जबकि अगर हम देखते हैं ईस्ट इंडिया कंपनी के साथ तो ये चीज़ थोड़ी कम देखने को मिलती है। इवन कुछ काफ़ी फेमस हिस्टोरियंस ने कमेंट भी किया है कि जब पोर्टुगीज आते हैं तो उनके एक हाथों में तलवार होता है और एक हाथों में क्रिश्चियनिटी को प्रोपेगेट करना रहता है। तो इस जब ये काफ़ी सारा खजाना देखते हैं तो दोनों ही चीज़ों को बारी-बारी से ड्रॉप कर देते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से कमेंट दिया गया। Akbar was curious about Christianity and dispatched an embassy to Goa to invite Jesuit priest. तो ये बात इंपॉर्टेंट है, अकबर काफ़ी क्यूरियस थे क्रिश्चियनिटी को लेके, जैसा कि अभी हमने डिस्कस भी किया, और इस कारण से ये एक एम्बेसी भेजते हैं गोवा में कि जेसुइट प्रीस्ट्स को बुलाया जाए। और इस तरीके से फर्स्ट जो जेसुइट मिशन है ये मुगल दरबार में पहुंचता है 1580 में और दो सालों तक रहता है। जेसुइट्स अकबर से काफ़ी चीज़ों पर डिस्कस करते हैं क्रिश्चियनिटी के संबंध में, और इनके काफ़ी सारा डिस्कशन उलेमाज के साथ भी होता है। अकबर के द्वारा एक काफ़ी इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन स्टेब्लिश की जाती है, नाम होता है इबादत खाना। इबादत खाना में अलग-अलग धर्म के जो लर्नेड मेन है ये जुड़ते हैं और बेसिकली रिलीजियस डिस्कशंस देखने को मिलता है। तो ध्यान रखिएगा इबादत खाना के विषय में। 1580 में आई थिंक स्टेब्लिश की जाती है। कौन-कौन से धर्म के, तो ऑलमोस्ट सभी धर्म के लोग, मुस्लिम, हिंदू, जैन, पारसीज, क्रिश्चियन, ये सभी जो लर्नेड मेन से ये पहुंचते हैं और इसके साथ ही यहाँ पे डिस्कशन होता है। देखिए ये जो बॉक्सेस है ना, इन्हें आपको ये स्टोरी आपसे नहीं पूछी जाएगी, बट यहाँ से सवाल पूछ लिया जाएगा कि मुंतखब उल तवारुख किनके द्वारा लिखी गई है, अब्दुल कादिर बदायूनी के द्वारा। तो क्यों, क्यों, क्योंकि जो मुगल क्रॉनिकल्स हैं, जो इंपॉर्टेंट बुक्स हैं, इनसे सवाल देखने को मिलते हैं और काफ़ी डिफिकल्ट नेचर का सवाल पूछा जा सकता है यहाँ से। ये जो क्वेश्चन है ये CDS 2021 का है। क्या पूछा जा रहा है, अकबर ने फरमान जारी किया पंद्रह सौ अंठानवे में, जिसमें जो खंबात शहर है इसमें कंस्ट्रक्शन, किस चीज़ के कंस्ट्रक्शन के लिए परमिशन दी गई, और ये फरमान जारी करके दिया गया। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। टेम्पल, चर्च, सीनागोग या जैन उपाश्रय। पाँच सेकेंड है आपके पास, वीडियो पोस्ट करके आंसर सोचिए। देखिए इसका जो आंसर है ये ऑप्शन बी है, चर्च।
तो ये आप देखिए हमने डिस्कस किया है थीम्स इन इंडियन हिस्ट्री में ही, और क्या बताया जा रहा है, चर्च इन खंबात, इसलिए सोर्सेज इंपॉर्टेंट होते हैं। और जैसा कि मैंने आपको कहा, सोर्स की स्टोरी आपको नहीं पता होनी चाहिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट पता होना चाहिए जहां से क्वेश्चन बनेगा। तो ये देखिए फरमान जारी किया गया था 1598 में अकबर के द्वारा कि एक चर्च जो है इसे इस्टेब्लिश करने की अनुमति है मेरे साइड से, अकबर के द्वारा कहा गया। और ये खंबात की बात की जा रही है, केम्बे यानी खंबात। तो अब ऐसे डिफिकल्ट सवाल जिन्हें स्किप करना चाहिए पेपर में डेफिनेटली, बट अगर आप इन्हें बिफोर हैंड प्रिपेयर कर लें इस तरीके के जो 20-50 फैक्ट हैं एक बुक के अंदर, तो डेफिनेटली आपको लीड मिलेगी, बिकॉज ऐसे बॉक्सेस से सवाल पूछे जाते हैं। So we are done with part 1 and part 2 of themes NCERT history. अब पार्ट 3 शुरू करेंगे बहुत ही जल्द, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स उसके भी कवर कर लेंगे। लेकिन इससे पहले अगर आपने पार्ट 1 या पार्ट 2 को अच्छे से कवर नहीं करा है, कुछ वीडियोस आपके छूट गए, आपने कवर नहीं किया है, तो उन्हें आप जल्द ही रिवाइज कर लें और एंड के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को भी अच्छे से समझें। मैं तो आपको ये रिकमेंड करूँगा कि अगर आप डायरेक्टली हार्ड कॉपी से भी पढ़ रहे हैं तो उसमें भी साइड के मार्जिन्स में आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को ज़रूर नोट करें, बिकॉज उन ट्रेंड्स को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। कमेंट करके ज़रूर बताइए कि किस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को हमें पहले डिस्कस करना है, बिकॉज 2017-18 तक तो हमने लगभग सभी पेपर को जो इंपॉर्टेंट है हमारे सिविल सर्विसेज, CDS, CAPF, इनको डिस्कस किया है। इससे पहले मैं अगेन सोच रहा हूँ इसे कंटिन्यू करना इस सीरीज़ को। तो आप बताइए कि इन तीन पेपर्स में से हम किन्हें पहले लें। धन्यवाद, जय हिंद।